Hello friends, ladies craze channel में आप सबको स्वागत है। आज की वीडियो में हम देखेंगे भेलपुरी को कैसे बनाना है। रोड साइड जैसा भेलपुरी को हम घर पर ही कैसे बनाते हैं वो देखते हैं। चलिए शुरू करते हैं। मैंने भेलपुरी को बनाने के लिए पहले मैंने एक छोटा जार लिया है, मिक्सर जार। इसमें मैंने डाल दिया है एक टोमेटो। टोमेटो को मैंने छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है। अभी हम इसमें डालेंगे तीन से चार लहसुन और आधा छोटा चम्मच जीरा डालेंगे। अभी हम इसको अच्छे से ग्राइंड करना है। ग्राइंड करने वक्त आप पानी भी डाल सकते हो इसमें। मैंने इसको अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। इसके बाद मैंने एक पैन लिया है। मैंने इसमें दो से तीन चम्मच ऑयल डाल दिया है। इसको हम हीट करेंगे अभी। ऑयल हीट होने के बाद अभी हम इसमें डालेंगे टोमेटो प्यूरी। अभी हम इसको अच्छे से पकाना है। पाँच से दस मिनट तक अच्छे से पकाना है। इसके साथ ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक, लाल मिर्च पाउडर। मैंने एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। इसके बाद एक टीस्पून शक्कर डाल दिया है। अभी हम इसको अच्छे से मिक्स करके पाँच मिनट तक लो फ्लेम में पकाना है। इसके साथ हम और एक काम करेंगे। मैंने और एक छोटा पैन लिया है। मैंने इसमें डाल दिया है एक छोटा चम्मच ऑयल। इसको हीट होने के लिए रख दिया है स्टोव के ऊपर। ऑयल हीट होने के बाद इसमें डालेंगे मूंगफली। मैंने तीन से चार चम्मच मूंगफली लिया है। अभी हम मूंगफली को ऑयल में थोड़ा सा फ्राई करेंगे। एक से दो मिनट तक फ्राई करेंगे मूंगफली को। मूंगफली अच्छे से फ्राई हो चुका है। मैंने स्टोव को भी ऑफ़ कर दिया है। स्टोव को ऑफ़ करने के बाद अभी हम इसमें थोड़ा सा नमक और लाल मिर्च पाउडर डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। आप इसमें थोड़ा सा गरम मसाला भी डाल सकते हो। मैंने खाली नमक और लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। मूंगफली भी अभी रेडी हो चुका है। इसके साथ टोमेटो प्यूरी भी अच्छे से पक चुकी है। दोनों को हम अलग अलग बाउल में डाल देंगे। मैंने टोमेटो प्यूरी को एक बाउल में डाल दिया है और मूंगफली को भी अलग बाउल में डाल दिया है। को बनाने के लिए मैंने मुरमुरा लिया है और प्याज को छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है। टोमेटो को भी छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है। हरा धनिया लिया है। टोमेटो प्यूरी को रेडी कर दिया है। सेव लिया है, मूंगफली। अभी हम मुरमुरा में कटे हुए प्याज को डालेंगे। इसके बाद टोमेटो को डालेंगे।
छोटे छोटे पीसेस में काट लीजिए। इसके बाद एक से दो चम्मच प्यूरी डालेंगे। आपके स्वाद अनुसार आप प्यूरी को ज़्यादा भी डाल सकते हो। इसके बाद अभी हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और एक चम्मच मैंने प्यूरी को डाल दिया है। इसके बाद मूंगफली को डालेंगे इसमें। हमने प्यूरी में पहले ही नमक डाल दिया है। थोड़ा कम लगे तो ऐड कर सकते हो। अभी हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद मैंने एक प्लेट लिया है। प्लेट में अभी हम इसको डाल देंगे। एक टोमेटो प्यूरी में हम दो से तीन प्लेट बेल बना सकते हैं। इसके बाद इसके ऊपर कटा हुआ प्याज डालेंगे, कटा हुआ टोमेटो डालेंगे, इसके बाद मूंगफली डालेंगे और हरा धनिया डालेंगे और लास्ट में हम सेव डालेंगे। अभी कलरफुल और बहुत ही टेस्टी बेल रेडी हो चुका है। देखिए फ्रेंड्स, रोड साइड जैसा बेल को हम घर पर ही आसानी से बना सकते हैं। ऐसे ही हम बहुत ही आसानी से रोड साइड जैसा बेल को घर पर ही बना सकते हैं। बहुत ही कलरफुल और टेस्टी बेल बन चुका है। आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, आपके फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.